यह question number 3 or question number 4 है question number 3 आज कल अपनों को पता कि जिस तरह से कोड़ी चाड़ा तो उसी हिसाब से आपका question जो मैंने रिसेट के 45 मास्स और डिवाइद बिट्वीन जैन, जोया, एंड जमान in the ratio 2, 3 और 4 find the number of मास्स that each person will receive question number 45 marks है और 2, 3 और 4 की ratio से इसको डिवाइड करना तीन लोग जो जैन्स होया और जमान में तो पूछा के बताना के कितने कितने मास्स के एक बंदे को आते हैं question number 400 sanitizers are divided between between Ali, Ahmed, Aksa and Anam in the ratio 3, 4, 6 and 7 find the number of sanitizers that each person will receive hundred sanitizers हैं और चार लोग हैं Ali, Ahmed, Anam और Aksa तो 3, 4, 6 and 7 की ratio से इनको डिवाइड करना है तो यह चाह करना के हर किसी को कितने कितने मिलते हैं ठीक है तो solution का तो question number 3 मैं कर रहा हूँ question number 4 आप लोग हो प्रैक्टिस के लिए solution number 3 का सबसे पहले आप लोग हो जो ratio है ना उसको add कर लेना ठीक है 2 plus 3 plus 4 जो ratio थी यहाँ पर question number 3 में 2, 3, 4 को उसको add कर लेना तो यह मेरे पास answer आएगा 9 ठीक है अब जैन को कितने रेसीव यह जैन के साथ ratio के थी ती 2 तो 2 over 9 multiply by जो total number of marks थे हूँ है बस 45 अब 9 को divide के 45 पर 5 के साथ जाएगा 2 multiply by 5 10 जोया को receive 3 over 9 multiply by 45 9 को divide करने के 45 से 5 आएगा 5 को multiply कि 3 के साथ 15 आएगा इसी तरह जमान receive 4 over 9 multiply by 45 is equal to 4 multiply by 5 answer आएगा 20 आगा अब यह आप लोगों ने चेक करना है कि जो आपका questions के answer आप लोगों कि आएगा वर सही है यह गलत है तो यह जो नंबर्स आपके पास है 10 15 और 20 इन सबको add करने तो को add करोगे तो देखा आपके पास 45 answer आता है तो आपका questions सही है नहीं आता तो कहीं कुछ गलत हो गया तो 20 प्लस 10 हमारे पास आगा 30 30 और 15 को add कि तो में पास आगा 45 समतर यह question मारे पास बलकुल ठीक है ठीक है तो इस तरह से आपने इस questions जो question no.4 हो आप लोगों ने खुद से करना है